खुशियों के ये फल आज हैं और हैं कल हम इस फल को जीले पुच्छ खापी ले पिज़ा पॉइंट कंगार फुट डिलिशिस मोमेंट्स कलम समवाद में शुक्रवार को मष्यूर कवियत्री अनामिका शेयर के नागरिकों से रूवर हुई होटर मान सिंग में हुए प्रभा खेता फॉर्मलेशन के इसकारे क्रम में अनामिका ने जीवन सहित्य समाज और स्त्री विवर्ष जैसे मुद्दो पर चर्चा की अनामिका ने सहित्तिक सफर के बारे में बताया कि मुझे सहित्तिक समझ पिता से मिले धीरे धीरे इस तरफ मेरा रुचान पढ़ता गया यहां मानना है कि दुनिया को खुबसुरत बनाने के लिए जरूरी है कि हम इनसानों से प्यार करें कोई इनसान अगर एक विक्ति को प्यार कर सकता है तो वो सारे जहां से प्यार कर सकता है पिता के दिल में मा कर दे हो तो दुनिया और खुबसुरत होती है अनामिका ने कहा कि खुद को खाली करते रहने का नाम भी जिन्दगी है प्रेकृर्टी अपने आप जीवन के खाली स्थानों को फड़ती रहती है हम खुद को खाली करते वे भी बहुत कुछ सीखते हैं फेमिनिसम पर अनामिका ने कहा कि अतिपूरुश होना चितना हानी का रहा है उतना ही नुकसान दायक अतिपूरुश होकर आप आतंकवादी होते हैं और अतिपूरुश होकर आप बार्बी डॉल बन जाते हैं उन्होंने कहा कि सौन्दर योवन और देह के जाने के बाद महिलाओं को लगता है कि उनका बहुत कुछ चला गया और इसके बाद वो खुद सौन्दर यवान, रूपवन और योवन प्राप्त महिला की दुश्मन हो जाती है ये कलम का तो काम ही होता है जोडना कलम के दो अर्थ होते हैं हिंदी में और उदू में एक तो पेन और दूसरा आम का कलम जिससे नया पेड लगता है दोनों धरातलों पर प्रभा पाउंडेशन से जुड़ा इनिशेटिव काम कर रहा है नई पौधों का प्रत्यार उपन कर रहा है नई समाज से जोड़ रहा है उसे नई जमीन उसको दे रहा है और दूसरा कलम का जो काम है वो कर रहा है कि हृदय तक उदरना हर शहर में एक उसका हृदय प्रदेश होता है पढ़ले लिखने सोचने वालों का उस हृदय प्रदेश से जो बाहर के लोग हैं जो कलम की दुनिया से आए हैं और जो अपने पाठकों से अंतरंग गपशब चाहते हैं उसके लिए इतना सुंदर मंच और इनके जैसे हर सिमरन जैसे युवक उसमें पूल बनाने का काम कर रहे हैं आप जैसे मीडिया कर्मी जो बढ़े लिखे युवकों का एक सचेत दल होता है ये काम कर रहे हैं तो एक तरह से ये एक सहयात्रा है एक बलग रहा है कि एक मशाल यात्रा निकली है किसी प्रयोजन पे और इसका प्रयोजन क्या है दिल से दिल तक राह बनाए।